R one five V four F G X और F G S V three के अंदर नए कलर्स लॉन्च करने के बाद अब जाके फाइनली यामाहा ने MT-15 के अंदर भी नए कलर्स को लॉन्च कर दिया है। हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। मेरा नाम है Deepak, welcome back to K2K Motovlogs. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MT-15 के न्यू कलर्स के बारे में, जो आज ही यामाहा ने ऑफिशियली मार्केट में लॉन्च किए हैं। सो इन दोनों कलर्स में सबसे पहला कलर है सयान स्टॉर्म, जिसको आप सयान ब्लू भी कह सकते हो, और इसमें ग्रे और सयान ब्लू इन दोनों कलर्स का आपको मिक्सचर देखने को मिल जाएगा। जो पहले सयान ब्लू आता था बिल्कुल एग्जैक्टली वैसा ही कलर है, लेकिन थोड़े बहुत उसके अंदर यामाहा ने चेंजेस कर दिए हैं। दूसरा कलर है Cyber Green, और इसको आप मैट ग्रीन भी बोल सकते हो, क्योंकि बाइक में मैट ग्रीन और नियॉन ग्रीन कलर की कॉम्बिनेशन दी गई है। दोनों कलर्स का एक शोरूम प्राइस 1,72,700 है, एक लाख बहत्तर हज़ार सात सौ रुपये। तो प्राइस तो यामाहा ने ज़्यादा नहीं बढ़ाया है, 500 से 700 रुपये के आसपास ही दोनों बाइक्स का प्राइस बढ़ा होगा। ऑन रोड प्राइस दिल्ली में आपको दो लाख पाँच हज़ार रुपये के आसपास मिल जाएगा, लेकिन आप किसी और सिटी से बिलोंग करते हो तो हर सिटी में ऑन रोड प्राइस वेरी करता है। तो आपकी सिटी में इस बाइक का ऑन रोड प्राइस दो लाख पाँच हज़ार रुपये से लेके दो लाख दस हज़ार रुपये के आसपास हो सकता है। लेकिन MT-15 के अंदर भी नए कलर्स देने की काफ़ी ज़रूरत थी, क्योंकि काफ़ी सारे दोस्त वेट कर रहे थे MT-15 के नए कलर्स का। तो फाइनली MT-15 के अंदर भी नए कलर्स आ चुके हैं। तो सबसे पहले सयान स्टॉर्म के बारे में डिटेल में बात करते हैं। सयान स्टॉर्म कलर में बाइक की हेडलाइट के काउल के ऊपर ग्रे कलर आता था पहले, लेकिन अब जो नया कलर आया है उसमें आपको सयान स्टॉर्म यानी कि सयान ब्लू कलर ही देखने को मिल जाएगा हेडलाइट काउल के ऊपर। लेकिन फ्रंट फेंडर पे नया ग्रे कलर दिया गया है जो ग्लोसी ग्रे कलर है, और फ्यूल टैंक के ऊपर भी आपको ग्रे कलर ही देखने को मिलेगा। टैंक श्राउड्स पहले सयान ब्लू कलर के आते थे, लेकिन नए वाले कलर ऑप्शन में आपको टैंक श्राउड्स भी ग्लोसी ग्रे कलर के अंदर देखने को मिल जाएंगे, और उसके ऊपर जो MT-15 का लोगो है, MT-15 लिखा हुआ है, वो आपको सयान स्टॉर्म कलर में देखने को मिल जाएगा। और बाइक के अंदर जो अलॉय व्हील्स हैं वो आपको सयान स्टॉर्म यानी कि सयान ब्लू कलर के अंदर ही देखने को मिलेंगे। तो all over dual tone type की कलर कॉम्बिनेशन है, बस थोड़े बहुत चेंजेस यामाहा ने कर दिए हैं, लेकिन देखने में यार पहले से थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और बाइक की रियर प्रोफाइल पे ग्लोसी ग्रे कलर ही दिया गया है। अब दूसरे कलर के बारे में डिटेल में बात करते हैं, मैट ग्रीन। इसमें आपको नियॉन ग्रीन कलर के अलॉय व्हील्स देखने को मिलेंगे, और ये पहली बार MT-15 के अंदर आ रहे हैं। सो ये काफ़ी ज़्यादा अपीलिंग लग रहे हैं, काफ़ी अच्छे से हाईलाइट हो रहे हैं। और बाइक के हेडलाइट काउल, बाइक के फ्यूल टैंक, बाइक के टैंक श्राउड्स और रियर प्रोफाइल पे आपको मैट ग्रीन कलर ही देखने को मिलेगा। लेकिन जो टैंक श्राउड्स हैं उसके ऊपर MT-15 लिखा हुआ और MT-15 का लोगो आपको नियॉन ग्रीन कलर में देखने को मिलेगा। तो ऑल ओवर इसके अंदर भी आपको ड्यूअल टोन टाइप की कलर कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाएगी, और ये कलर भी यार काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। सो दो नए ऑप्शन आ गए हैं, अगर आप मैट ग्रीन के साथ जाना चाहते हो तो मैट ग्रीन के साथ जा सकते हो, और अगर आप cyan storm cyan blue colour के साथ में जाना चाहते हो तो ये भी एक नया कलर आ गया है। तो दोनों ही कलर देखने में यार मुझे तो पर्सनली काफ़ी अच्छे लगे। बाकी बाइक के अंदर और कोई भी डिफरेंस नहीं है, वहीं सेम इंजन है वन फिफ्टी फाइव सीसी का, 18.4 पी एस की वहीं सेम पावर है, 14 न्यूटन मीटर के आसपास का वहीं सेम टॉर्क है, 6 speed gear box, liquid cooled engine, और बाइक के अंदर आपको गोल्डन कलर के ही यूएसडी फोक्स देखने को मिल जाएंगे। और ये चीज़ मैं हाईलाइट करना चाहूँगा क्योंकि यामाहा ने R one five V four के अंदर गोल्डन कलर के यूएसडी फोक्स की जगह पे ब्लैक कलर के यूएसडी फोक्स दे दिए हैं, और वो चीज़ यार उतनी ज़्यादा अपीलिंग और अच्छी नहीं लग रही है। आप में से भी काफ़ी दोस्तों के कमेंट्स आए थे कि गोल्डन कलर के यूएसडी फोक्स ज़्यादा अच्छे लगते थे, लेकिन mt-15 के अंदर यामाहा ने ऐसा नहीं किया। mt-15 में ब्लैक कलर के यूएसडी फोक्स प्रोवाइड नहीं किए हैं, जैसे पहले आते थे बिल्कुल वैसे ही गोल्डन कलर के यूएसडी फोक्स हैं जो बाइक को काफ़ी अच्छा लुक दे रहे हैं। बाकी बाइक के अंदर इलेक्ट्रॉनिक फीचर्स तो काफ़ी अच्छे आते ही हैं। ट्रैक्शन कंट्रोल आपको बाइक के अंदर मिल जाएगा, असिस्टेंट स्लीपर क्लच भी है, उसके साथ में डुअल चैनल एबीएस भी है और मोबाइल फोन कनेक्टिविटी वाले फीचर्स भी इस बाइक के अंदर दिए गए हैं। फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल है बाइक में, ट्रांसफॉर्मर टाइप के फ्रंट लुक है, एलईडी प्रोजेक्टर हेडलाइट भी काफी अच्छे से काम करती है और एलईडी टेल लाइट का डिजाइन भी बहुत ही अच्छा है। और सेगमेंट में बेस्ट सुपर वाइट टायर्स तो बाइक के अंदर हैं ही। इन दोनों कलर्स में से कौन सा कलर आपको ज़्यादा अच्छा लगा, कौन सा कलर आप लेने की प्लानिंग कर रहे हो, ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Till then ride safe, drive safe.